Hello friends, welcome back to Uttarakhand online education. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपनी क्वेश्चन आंसर्स की सीरीज को, उसको हम आगे कंटिन्यू करते हुए चलेंगे। इससे पहले हमने डिस्कस किया था एल्गी और बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और टेक्सोनॉमी के कुछ क्वेश्चंस को। तो आगे हम इस सीरीज को कंटिन्यू करने वाले हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे PLANT KINGDOM से रिलेटेड कुछ मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को, जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। So let's see the very first question is which of the following is an example of Bryophyta. तो इनमें से कौन सा ब्रायोफाइटा का उदाहरण है? Okay, so option number one is moss, second option है fern, the third one is Pinus and the last one is algae. तो ब्रायोफाइटा का जो उदाहरण है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मॉस। तो मॉस आपका उदाहरण है ब्रायोफाइटा का, कुछ इस तरह का ये आपका दिखाई देता है। अगर मैं बात करूं ब्रायोफाइटा की तो ये आपके नॉन फ्लावरिंग प्लांट में क्रिप्टोगेम्स के पार्ट में आते हैं। ये सब हमने डिटेल में डिस्कस किया था जब हमने PLANT KINGDOM पढ़ा था। तो वहां पे मैंने आपको बताया था कि जहाँ पे भी आपको मॉसेस दिखाई दे या फिर आपका लास्ट में वर्ड दिखाई दे यानी कि लीवर वर्ड, तो वो सारे आपके ब्रायोफाइट्स होते हैं। और ब्रायोफाइट की एक खासियत होती है कि इनमें जो वेस्कुलर टिश्यूज हैं यानी कि जो संवहन ऊतक है वो इसमें प्रेजेंट नहीं होते, यानी कि जाइलम और फ्लोएम इसमें एब्सेंट होते हैं और यूजुअली ये डैम्प और ह्यूमिड इन एरियाज में पाए जाते हैं। So the next question is the group of plant that bears naked seed, यानी कि पौधों का समूह जो नग्न बीज धारण करता है उसे हम क्या कहते हैं? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, ब्रायोफाइटा या फिर टेरिडोफाइटा। तो जो हमारे जिनमें नेक्ड सीड होते हैं उन्हें हम कहते हैं जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म की अगर मैं बात करूं तो ये फ्लावरलेस होते हैं और फ्रूटलेस होते हैं, ना तो इनमें फ्लावर होते हैं ना तो इनमें फ्रूट्स आते हैं। तो ये पौधों का एक ऐसा समूह है और इसी को जिम्नोस्पर्म को ही हम फॉसिल्स भी कहते हैं क्योंकि ये बहुत ही पहले से आ गए थे, तो इन्हें हम फॉसिल्स के रूप में भी यानी कि जीवित जीवाश्म भी हम इन्हें कहते हैं। ओके, सो ये बात आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। और जो जिम्नोस्पर्म होते हैं वो हमारे फ्लावरिंग प्लांट में आते हैं यानी कि फैनेरोगैम्स में आते हैं। Okay, so the next question is sago is obtained from. Sago means sabudana, तो ये प्राप्त किया जाता है किससे? Cycas. The next option is Pinus, next one is fern and the last one is moss. तो आपका जो ये सागो है ये किससे आपको प्राप्त किया जाता है? तो साइगस जो साग, सागो है वो प्राप्त किया जाता है आपका साइकस से, और ये इस तरीके का कुछ स्ट्रक्चर आपका दिखाई देता है। तो ये साइकस रिवॉल्यूटा से प्राप्त किया जाता है। और जो साइकस की जो मुलायम सी पत्तियां होती हैं उनसे हम सब्जी बनाते हैं और इनकी जो पत्तियां होती हैं इनसे चटाई या टोकरी भी बनाई जाती है। इसके अलावा साइकस के जो बीज होते हैं उनसे हम स्टार्च भी बनाते हैं, यानी कि स्टार्च इनसे बनाया जाता है और श्रीलंका में बहुत ज़्यादा ये यूज़ होता है और इसका जो यूज़ है वो हम बीज के रूप में बहुत ज़्यादा करते हैं। ओके, तो ये थी सागो के बारे में कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन और ये प्राप्त किया जाता है साइकस रिवॉल्यूटा से। ओके, तो आप इसको पिक्चर से भी याद रख सकते हैं। The next question is which of the fungus is used in making bread. तो यानी कि ब्रेड बनाने में किस कवक का उपयोग किया जाता है। Okay, so option is Agaricus, Mucor, yeast या फिर ऑल ऑफ these. तो ब्रेड बनाने में हम किसका यूज करते हैं? यीस्ट का यूज करते हैं। ये भी बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। तो यीस्ट का जो यूज है वो हम बेकिंग इंडस्ट्री में करते हैं, यानी कि मेन प्रोडक्ट इसमें जो होता है वो होता है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड, जिसकी वजह से हमारा जो ब्रेड है वो क्या हो जाता है, स्पॉन्जी हो जाता है। Okay, so let's move the next question. Bryophytes are also known as, bryophytes इस नाम से भी जाने जाते हैं। तो हम उन्हें क्या कहते हैं? फेनिरोगैम्स कहते हैं, क्रिप्टोगैम्स कहते हैं, एम्फीबियंस ऑफ PLANT KINGDOM या फिर नन ऑफ these. तो इन्हें कहा जाता है एम्फीबियंस ऑफ PLANT KINGDOM. अब इन्हें एम्फीबियंस ऑफ PLANT KINGDOM क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये जल और स्थल दोनों ही जगह रहते हैं, इनकी जितनी भी स्पीसीज होती है। और इसके अलावा इनमें जो जड़ होते हैं उनके प्लेस पे इनमें राइजोइड्स पाए जाते हैं। ओके, तो इसलिए इन्हें कहा जाता है amphibians of plant kingdom. Okay, so let's move the next question. Next question is litmus is obtained from. Litmus प्राप्त किया जाता है। ओके, लिटमस क्या होता है सबसे पहले तो, ओके, तो ये किससे प्राप्त किया जाता है? एल्गी से, फंजाई से, लाइकेन से या फिर मॉस से। तो इसका आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका लाइकेन। अब ये जो लिटमस होता है वो कुछ इस तरीके से हम इसे समझ सकते हैं कि ये हमारा पर्पल कलर का होता है। और अगर मैं बात करूं लिटमस की तो लिटमस एक नेचुरल इंडिकेटर है जो कि हमारा लाइकेन से हमें मिलता है और ये बहुत ही यूजफुल होता है एसिड और बेस की पहचान करने के लिए। ओके, तो ये हमें सूचना देता है, इसीलिए हम इसे इंडिकेटर कह रहे हैं। तो अगर इसका पीएच हमारा वन टू सेवन के बीच में होता है तो मीन जो हमारा मीडियन है वो हमारा एसिडिक नेचर का है, और अगर सेवन से फोर्टीन के बीच में तो यानी कि बेस है, और जहाँ पे अगर हमारा एग्जैक्ट सेवन होता है तो यानी कि वो न्यूट्रल है। ओके, तो ऐसे हम जो है इसे पहचान सकते हैं। तो ये हमारा पर्पल कलर का होता है और वाटर सॉल्यूबल मिक्सचर होता है जो डिफरेंट डाइस से हमारा बना होता है, लाइकेन से हमें ये मिलता है। ओके, तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपकी लिटमस के बारे में। और ये जो लाइकेन है ये शो करता है हमारा सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, और ये एल्गी और फंजाई से मिलके हमारा बनता है। Okay, so friends let's come to the next question. हमारा अगला क्वेश्चन है Which plant has the largest ovule, यानी कि किस पौधे में सबसे बड़ा बीजांड होता है? सो ऑप्शन नंबर वन है आपका Pinus, second option is Cycas, third option is Mangifera and the last one is none of these. तो सबसे बड़ा बीजांड यानी कि लार्जेस्ट ओव्यूल होता है आपका साइकस में, ठीक है। सो, ये है आपका साइकस। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि इसकी जो ये लीव्स होती है, पत्तियां होती हैं, ये टोकरियां बनाने में काम आती हैं। ओके, तो इनका हम यूज करते हैं। इसके अलावा ये जो साइकस है ये आपका जिम्नोस्पर्म को बिलोंग करता है। और अगर मैं बात करूँ जिम्नोस्पर्म की तो हमारा जो स्मॉलेस्ट जिम्नोस्पर्म है वो है हमारा जामिया, और लार्जेस्ट जिम्नोस्पर्म होता है हमारा रेडवुड ट्री यानी कि sequoia. Okay, so let's come to the next question. Next question is the biggest bryophyte is, यानी कि विशालतम ब्रायोफाइटा है। तो ऑप्शन नंबर वन है आपका Riccia, second one is Dawsonia, third one is Anthoceros, last one is Marchantia. So biggest bryophyta होता है आपका डॉसोनिया। ओके, और अगर मैं बात करूं स्मॉलेस्ट की तो स्मॉलेस्ट ब्रायोफाइटा होता है आपका जूप्सिस। ओके, ये है आपका डॉसोनिया। जब हमने PLANT KINGDOM पढ़ा था तो हमने डिटेल में डॉसोनिया, जूप्सिस इन सब के बारे में डिस्कस किया था। ओके, तो let's come to the next question. Which plant yield fibre, oil and food for animals? तो किस पौधे द्वारा जंतुओं के लिए रेशा, तेल और भोजन उत्पन्न किया जाता है? तो ये उत्पन्न किया जाता है आपका sunflower, first option, second option is lily, jute and cotton. तो ये रेशा, तेल और भोजन उत्पन्न किया जाता है आपका कॉटन से, यानी कि कपास से। अगर मैं कपास की बात करूं तो कपास आपका इस तरीके का कुछ दिखाई देता है ये, और ये जो कॉटन होता है ये हमारा काली मिट्टी इसके लिए चाहिए, यानी कि काली मिट्टी में ये ग्रो करता है। और इसके अलावा ये हमारा मालवेसी फैमिली का है। ओके, तो ये हमारा मालवेसी फैमिली भी इसकी जो है पूछी जाती है। The next question is wheat grain is, तो गेहूं का दाना आपका क्या है? फ्रूट है, सीड है, एम्ब्रियो है या फिर फ्लावर है? तो गेहूं का दाना आपका फ्रूट होता है। ओके, ये आता है आपका फल में, यानी क्योंकि जिसमें भी हमारे बीज होते हैं वो हमारा क्या होता है? फ्रूट होता है। ये हमने डिस्कस किया था। ओके, तो ये है आपका गेहूं। और इसके अलावा ये अगर मैं गेहूं की बात करूं तो इसे, इसका जो फ्रूट होता है इसे हम कहते हैं कैरियोप्सिस, और इसका जो एडिबल पार्ट होता है वो होता है आपका एंडोस्पर्म। सो दैट्स इट, ये थे हमारे आज के कुछ क्वेश्चंस। आपको अगर सेशन पसंद आया हो तो सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Stay connected friends with our Facebook ID. हमारी फेसबुक आईडी है प्रज्ञा कोचिंग सेंटर के नाम से। Thanks for watching.